कितने लोग उदास से हैं? हाँ, कितने लोग उदास से हैं? कितने लोग उदास से हैं? कोई उदास नहीं है ना? सब लोग खुशी से हैं। ठीक है, खुशी से होगा तो हम अभी कुछ मैं सवाल पूछना चाहता हूँ आप लोगों से, ठीक है ना? हम सभी लोग पिछले दिनों में कुछ राजाओं के बारे में याद करते आए थे ना। कितने लोगों को पता है? हाँ, पहले राजा कौन थे? हाँ, परमेश्वर पहले राजा था। दूसरा साउल, तीसरा, हाँ, उसके बाद, हाँ, उसके बाद, हाँ, यरोबाम और जरोबाम, है ना। दो राज्य डिवाइड हो जाता है, एक का नाम है इज़राइल और दूसरे का नाम यहूदा, है ना। ऐसे दो भाग होने के बाद अभी हम लोग कौन से रूट में, अभी हम लोग कौन से किसके रूट में थे? इज़राइल के खानदान में, इज़राइल के पीढ़ी में, इज़राइल के उस रूट में क्या कर रहे हैं हम लोग? राजाओं के बारे में याद कर रहे हैं ना। तो उसमें से पहले राजा कौन थे? इज़राइल के रास्ता में पहले राजा कौन था? हाँ, यरोबाम है। ओके, नेक्स्ट राजा नादाब, तीसरा बाशा, है ना। तीसरा कौन थे? बाशा। आज हम सभी लोग मिलकर इज़राइल के चौथी राजा के बारे में याद करने वाले हैं, ठीक है। इज़राइल के रास्ता में या इज़राइल के घराने में या इज़राइल के उस ग्रुप में हम चौथा राजा के बारे में हम ध्यान करने वाले हैं। चौथा राजा का नाम है कि एला। क्या है उसका नाम? एला। चौथा राजा। इज़राइल के उस रास्ता में, इज़राइल के उस रूट में कई सारे राजा लोग आ जाते हैं। उसमें से चौथा राजा है कि उसका नाम क्या है? एला। एला बाशा का बेटा था वो। एला का बाप का नाम क्या है? बाशा। तीसरा राजा कौन है? तीसरा राजा कौन है इज़राइल का? बाशा। बाशा का बेटा ही कौन है? एला। एला के जीवन के द्वारा मैं आज एक चार कैरेक्टर को दिखाना चाहता हूं, चार गो स्वभाव एला के जीवन में, और एला अपने जीवन में किस प्रकार का जीवन बिताया और आखिरी में उसके जीवन में किस प्रकार का हालत पहुंच गया है, वही चीजों को आज हम क्या करने वाले हैं? ध्यान करने वाले हैं। ध्यान से सुनना है। इज़राइल के घराने में, इज़राइल के रास्ते में कई सारे राजा लोग आ जाते हैं। उसमें से पहले यरोबाम आता है, दूसरा नादाब आता है और तीसरा बाशा आता है और चौथा कौन है? एला। एला किसके बेटा है? बाशा का बेटा है। एला इज़राइल लोगों को केवल और केवल कितने साल प्रशासन करता है? केवल 2 साल प्रशासन करता है। केवल 2 साल। 2 साल में एला के जीवन में समझने के लिए कई सारे चीजें मिलता है हम लोगों को।
एला के जीवन में जो इज़राइल के चौथी राजा है, केवल 2 साल प्रशासन करता है इज़राइल लोगों को, लेकिन 2 साल में कई सारे बातें हमें सीखने को मिलता है एला के द्वारा। पहला चीज, एला जो नाम है ना, एला जो नाम है, पहला पॉइंट मैं आपको बता रहा हूं। एला जो नाम है बहुत ही अच्छा नाम है कि पुराने नियम में जब आप एला के बारे में याद करेंगे, आपको उत्पत्ति में एला मिल जाता है, या आपको क्या बोलते हो, इतिहास की किताब में, पहली इतिहास की किताब में भी एला मिल जाता है। पुराने नियम में पहला एला नाम वो लोग इस्तेमाल करते थे जो उनके समय में जिसके जिसके जातियों के लोगों का जो लीडर रहता था ना, लीडर को उस नाम रखा जाता था। जो उनके लोगों में से जो लीडर होते हैं ना, जो प्रबंधक होते हैं, जो भी है, जो लीडर रहते थे, उन लीडरों को ये नाम दिया जाता था एला। और दूसरा एला जो नाम है, कितने लोगों को, आप में से कितने लोगों को पता है कालेब के बारे में? कालेब, यहोशू कालेब, इज़राइल लोगों को मूसा के नेक्स्ट कालेब यहोशू आ जाता है ना। यहोशू के टाइम में यहोशू के साथ में मूसा को और इज़राइल लोगों को परमेश्वर के सामर्थ्य के बारे में समझाए वो एक व्यक्ति था। कौन है वो? कालेब। कालेब के घराने के अंदर भी कौन आ जाते है? एक एला आता है। देखिए, एक अच्छे भक्त के परिवार में कालेब एक अच्छा भक्त है। सब लोग डर गए। कहां पर? मूसा के टाइम इज़राइल के लोग सब लोग डर गए, अरे बाप रे, वो देश के लोग हमको मार देते हैं। लेकिन यहोशू कालेब क्या बोल दिया? नहीं, हमारे पास परमेश्वर है, हम डरने की जरूरत नहीं है। कई सारे लोगों को हिम्मत देकर कई सारे लोगों को खड़ा किया था। उस कालेब के परिवार में एक व्यक्ति आ जाता है, उसका नाम भी क्या है? एला। देखो, उस समय पुराने नियम में पहले अच्छे अच्छे बड़े लोगों को, यानी कि नेता, लीडर्स को नाम दिया जाता था। और दूसरी, कालेब के घराने में एक एला आ जाता है। और तीसरा, एला जो शब्द है हमको कहां पे मिलता पता है? जब गोलियात इज़राइलों के विरुद्ध में जब लड़ाई करने के लिए तैयार हो गया था, गोलियात को कौन मार के गिरा दिया? हमारे दाऊद, है ना, छोटा सा दाऊद नहीं, गोलियात को गिरा दिया। जब इज़राइल लोगों ने मिलकर दाऊद के साथ उन फिलिस्तियों के साथ लड़ाई करके फिलिस्तियों के जो लीडर थे गोलियात, गोलियात के गर्दन को काट के फिलिस्तियों को हराया हुआ जगह था। कौन सा है वो? एला। एला के ही जगह में इज़राइल के लोग क्या कर दिए थे? अपने डेरा बना के रखे थे फिलिस्तियों से लड़ने के लिए, जहां पर इज़राइल लोगों को एक विजय प्राप्त हो गया था, जहां पर इज़राइल लोगों को एक विजय प्राप्त हो गया था। पढ़िए मेरे साथ, पहला सामुएल का 17 अध्याय दूसरा वचन में देखिएगा, वहां पर क्या लिखा गया है। पहला सामुएल का उसका 17 अध्याय दूसरा वचन क्या लिखा है पता है?
तब यहोवा का यह वचन उसके पास
नहीं, पहला, साउल और इजरायली पुरुषों ने भी इकट्ठे होकर एला नामक तराई में डेरे डाले। जहां पर डेरे डालकर फिलिस्तियों के राजा, फिलिस्तियों के एक बहुत ही शूरवीर गोलियात को क्या कर दिए थे, वहां पर मार कर गिराए थे। यानी कि इजराइलों को उस दिन में दाऊद के द्वारा विजय प्राप्त किया हुआ जगह कौन सा है? वो एला। देखो, एला नाम पुराने नियम में लीडर्स को रखा जाता था। एला नाम पुराने नियम में कालेब के घराने के अंदर आ जाता है। एला नाम के जगह में इजराइल लोगों को क्या किया गया था, वहां पर जीत हासिल किया गया था, जीत पाप प्राप्त किया गया था। ऐसी जगह का नाम किसको रखा गया अभी? किसको रखा गया है? इजराइल का चौथा राजा एला को रखा गया था। हर एक व्यक्ति को जब उनके घर पे जब बच्चे पैदा हो जाते हैं, ध्यान से इधर सुनना है, जब घर पे बच्चे पैदा हो जाते हैं सभी लोग क्या करते पता है? हमारे बच्चों को एक अच्छा नाम रखना है, है ना? हमारे बेटा को या हमारे बेटी को अच्छा नाम रखना है। आजकल इंटरनेट में सर्च करते हैं, लड़की का नाम क्या रखना है, लड़का का नाम क्या रखना है। हंसी आ रहा है, फ्यूचर प्लानिंग हो रहा है, है ना? हम लोग हमारे समाज में क्या करते हैं, ऐसे नाम रखने के लिए हम कोशिश करते रहते हैं। अच्छे नाम रखना चाहिए, उससे इसका नाम खूबसूरत रहना चाहिए। मेरे भाई के बेटा से मेरा बेटा का नाम बहुत खूबसूरत रहना चाहिए। बहुत से लोग सोचते हैं कि अच्छा नाम रखना चाहिए। एला भी बुरा नाम था नहीं था, एला भी अच्छे नाम था। लेकिन क्या करें, एला जो इज़राइल के चौथा राजा के जीवन में नाम तो अच्छा है लेकिन काम तो बुरा है, है ना? समझ में आ रहा है ना? नाम बहुत अच्छे रखते हैं हमारे लोग, लेकिन जीवन में काम क्या रहता है, बहुत बुरा रहता है। अब देखिएगा, यूसुफ करके नाम रखते हैं, है ना? यूसुफ करके नाम रखते हैं, जिंदगी भर जब जवान के उम्र में जिंदगी भर लड़की के साथ घूमते रहता है। यूसुफ ने कौन सा लड़की के साथ घूम फिर के जीवन बिताया? नहीं है। नाम रखते हैं पतरस, लेकिन रात में दिखता है वह कहां पर? दारू दुकान में दिखता है। नाम रखते स्टेफन, लेकिन जीवन बिताते किसी और के साथ लड़ाई करते हुए, मारपीट करते हुए। क्या स्टेफनुस ने किसी को मारा था, पीटा था? स्टेफनुस ने किसी को गाली दिया था? नहीं ना। नाम रखते आयुब, लेकिन आयुब के मुंह में परमेश्वर के विरुद्ध एक भी गंदे बात नहीं आया। लेकिन यहां पर आयुब के मुंह में तो पूरे मंत्र तंत्र आते रहता है, पूरे शुद्ध बातें आते रहते हैं। पड़ोसी को डांटेंगे, दोस्तों को डांटेंगे, है ना, पत्नी को डांटेगा। नाम रखते हैं, कई सारे लोग नाम रखते हैं एस्तेर, लेकिन जीवन में कभी भी एक बार प्रार्थना नहीं करते हैं।
एस्तेर ने जब उनके लोगों के जीवन में जब समस्या आ गया, एस्तेर ने रानी होकर भी राजभवन में क्या कर दी, उसने 3 दिन उपवास रहकर प्रार्थना की। कितने औरतों ने, कितने बहनों ने एस्तेर के नाम रखकर एस्तेर के जीवन बिताए, बताइएगा। नाम तो अच्छा है यीशु, नाम क्या है? यीशु, महान पुरुष, सारे जगत का लोगों को उद्धार के रास्ते में लाए हुए यीशु का नाम रखते हैं, लेकिन काम तो क्या रहता है? बहुत ही बदनाम रहता है। यीशु के जैसे जीवन नहीं है। सामुएल नाम रखते हैं, सामुएल के जैसे जीवन नहीं है। इम्मानुएल नाम कितने लोग रखते हैं, लेकिन इम्मानुएल के जैसे, इम्मानुएल का मतलब क्या है? परमेश्वर मेरा साथ है। ऐसा लगता है कि इम्मानुएल नाम रखा हुआ जीवन के साथ उस व्यक्ति के साथ शैतान बिता रहा है, शैतान उसके जीवन में काम कर रहा है। नाम तो अच्छा रहेगा, लेकिन काम क्या है उनके जीवन में? बहुत ही घटिया रहता है। प्रियो, नाम से मतलब नहीं होता है परमेश्वर के पास, नाम से मतलब नहीं होता है। कई सारे लोग बपतिस्मा लेने के बाद नाम बदल लेते हैं। नाम से परमेश्वर कोई लेन देना नहीं चाहिए। आपको तुम्हारे जीवन में काम से क्या करना है? परमेश्वर का महिमा करना चाहिए। कितने लोग रूत रख लेते हैं नाम, है ना, नाम रूत रख लेते हैं, लेकिन इनके अलावा और भी कई सारे लोग नाम को रूत रखते हैं। लेकिन रूत का जीवन एक बार देखिएगा, जब ऐसी स्थिति आ गया, जब पति मर गया है, जब उसको धन नहीं है, दौलत नहीं है, घर नहीं है, खुद का जगह नहीं है, ऐसी स्थिति में रूत ने कैसे बिताई? सासू माँ को बताई, सासू माँ मैं नहीं जाऊंगा मेरे बाप के पास, लेकिन मैं आपके साथ ही रहूंगी। जहां पर तू जाएगी वहां पर मैं आ जाऊंगी। और जो परमेश्वर को तू दंडवत करेगी वही परमेश्वर को मैं दंडवत करना चाहती हूं। जहां पर तू रहेगी वहीं पर रहूंगा। तेरा जीवन, तेरे लोग, तेरे परमेश्वर आज से क्या है, वो मेरा रहेंगे, मैं नहीं जाऊंगा। यानी कि परमेश्वर के चुने हुए लोगों के अंदर एक नओमी का जो बहू, नओमी को छोड़कर, परमेश्वर को छोड़कर, परमेश्वर के लोगों को छोड़कर जाने का कोई बात नहीं ले रहे हैं। लेकिन रूत नाम रखा हुआ जीवन, कितने लोग ऐसे हैं कि रूत के जैसे जीवन बिताते हैं। कितने लोग यूहन्ना करके नाम रखते हैं, यूहन्ना का जीवन दिख रहा है क्या? यूहन्ना के जैसे सुसमाचार कर रहे हैं क्या? यूहन्ना ने क्या कर दिया? जंगल में जाकर यीशु मसीह का परमेश्वर को सुसमाचार करने लगा, जंगल में जाकर लोगों को बपतिस्मा देने लगा। कितने आज यूहन्ना लोग हैं, आज प्रभु यीशु मसीह के एक शब्द को आप लोगों के सामने बता दिया, बताएगा, है ना। नाम तो परमेश्वर के बाइबल के अंदर का रहता है, लेकिन काम तो पूरा संसार का रहता है, है ना। एला भी ऐसी एक नाम था, एला भी एक नॉर्मल नाम तो नहीं था, वो नाम तो बहुत ही शानदार है, नाम तो बहुत शानदार है एला करके, लेकिन एला का जैसे जीवन नहीं बिताया। एला के जगह में इज़राइलों ने फिलिस्तीनियों के साथ युद्ध करके वहां पर परमेश्वर के लोगों को जीत हासिल किया, लेकिन ये एला होकर, एला नाम रखते हुए परमेश्वर के लिए लड़ने वाला नहीं था, परमेश्वर के लिए जीने वाला नहीं था, परमेश्वर के लिए दौड़ने वाला नहीं था, परमेश्वर के लिए याद करने वाला नहीं था।
प्रिय परमेश्वर के लोगों, आप में से भी कितने लोग ऐसे हैं, आपको एक नाम दिया गया तुम्हारे परिवार में, तुम्हारे घरों में तुम्हारा एक नाम दिया गया है। नाम के अनुसार तुम्हारे काम भी क्या होना चाहिए, अच्छी होना बहुत जरूरत होता है, है ना? सुनो, नाम तो सोना है ना, नाम सोना रहता है, सोनू रहता है, अच्छे अच्छे नाम हमें दिए गए हैं, लेकिन नाम के अनुसार क्या होना चाहिए, काम भी होना बहुत आवश्यकता है। इसलिए प्रियो, एला जो नाम है, पहला एला इस्राएल का चौथा राजा का जीवन में पहला क्या मिला था उसको? नाम तो अच्छे था, लेकिन एला का काम क्या था? बहुत बुरे था। समझ में आ रहा है मेरे बात? हाँ, नाम के अनुसार तुम्हारा काम भी क्या होना चाहिए, परमेश्वर के सामने सही होना जरूरी है। लेकिन एला का जीवन सही नहीं था। एला के जीवन में नाम अच्छा है, लेकिन काम पूरा क्या है, गंदे काम है। ऐसे क्या काम है? नाम रखते जोशुआ, लेकिन जोशुआ के जैसे जीवन बिताते हैं क्या हम लोग? बिताते हैं क्या? बिताएंगे? जोशुआ क्या कहा? मैं और मेरे घराने के लोग यहोवा का सेवा करते हैं। आप किसको चुनना चाहते हैं? चुन लो। हम टीवी का सेवा नहीं करना है, हम झगड़ा का सेवा नहीं करना है, गंदे बातों का सेवा नहीं करना है, खेल कूद का नहीं करना है। हम किसका सेवन करना है? सेवन करना है प्रभु यीशु मसीह का सेवन करना है। समझ में आ रहा है मेरा बात? इसलिए प्रिय परमेश्वर के लोगों, जीवन में क्या करना है? नाम के अनुसार तुम्हारा काम भी क्या होना जीवन में सही रहना चाहिए। नेक्स्ट देखिएगा, मैं कुछ दूसरा स्वभाव को बताना चाहता हूं। एला के जीवन में दूसरी एक बुरा आदत क्या था? एला का नाम तो अच्छा था, लेकिन काम था क्या? उसका काम कैसे था? बहुत बुरा था। दूसरा, एला के जीवन में बहुत सारी जिम्मेदारी था, लेकिन जिम्मेदारी को छोड़कर एक केयरलेस लाइफ एला के जीवन में था। केयरलेस, उसको कन्नड़ा में बोलते हैं ಮೈಗಳ್ಳತನ, ಮೈ ಮರೆತು ಜೀವನ ಮಾಡುವುದು। उसको क्या बोलते हैं हिंदी में? अपने आप को भूल के जिंदगी बिताना, अपने आप को भूल जाना कि मैं कौन हूं, मेरा काम क्या है, मेरी जिम्मेदारी क्या है, मैं कहां पर हूं, सब कुछ भूलकर हम दूसरे कामों में व्यस्त हो जाते हैं या दूसरे बैड कैरेक्टर में व्यस्त हो जाते हैं। बाइबल में एला का जीवन ऐसे था। देखिएगा, एला एक राजा है, लाखों इजराइलों को चालने वाला, लाखों इजराइलों को पालने वाले एक एला राजा कहां पर रहना है वो? अपने बंगला में रहकर आने जाने वाले प्रजा के बारे में क्या करना है, वो सेवा करना है। और अपने देश के बारे में सोचना चाहिए। अपने हाथों में दिए हुए राजगद्दी में बैठकर राजा का उस काम को सही रीति से करना चाहिए। उसको छोड़कर एला क्या कर रहा है पता है? एला के घर के संपत्ति को देखभाल करने वाले एक प्रबंधक था वहां पर, उस प्रबंधक के घर में जाकर पार्टी में क्या कर रहे हैं वो शामिल हो रहे हैं। बाइबल बताता है हमें, पढ़िएगा पहला राजाओं की किताब उसका 16 अध्याय देखिएगा, 16 अध्याय उसका वचन 9 में क्या बताता है पता है? 16 अध्याय वचन 9 में देखिएगा, जब वह तिरसी में उर्सा नामक भंडारी के घर में, भंडारी के घर में, किसके घर में? एक प्रबंधक, एक भंडारी जो एला के संपत्ति को देखभाल करने वाले प्रबंधक के घर में बैठ गया है। राजा तो राजगद्दी में बैठना चाहिए, राजा तो राजभवन में बैठना चाहिए, राजा तो प्रजा का सेवा करना चाहिए, राजा तो प्रजा के बारे में सोचना चाहिए। तेरा जिम्मेदारी क्या है और तू क्या कर रहे हो? कभी कभी हमारे जीवन में भी हम लोग यही काम करते रहते हैं। मेरा काम को छोड़कर दूसरे कामों में हम व्यस्त हो जाते हैं। हमारा काम कुछ और रहता है, लेकिन हमारा जो हरकत है वो सही नहीं रहता है। इसके जैसे राजा फुर्सत रहेगा क्या जीवन में? फुर्सत रहेगा राजा? रहेगा नहीं रहेगा। आफ्टर ऑल एक डीएम, एक एसडीएम है ना, एक तहसीलदार जो घर सरकारी नौकरी पाता है, वो अपने जीवन में फ्री नहीं रह पाता है। लेकिन यहां पर इज़राइल लोगों का राजा जीवन में हमेशा व्यस्त रहने वाले एक व्यक्ति राजभवन में बैठकर राजभवन में राजा का काम करने का छोड़कर कैसे हरकत कर रहा पता है? अपने नीचे काम करने वाले नौकर के घर पे बैठ गए, नौकर के घर पे पार्टी कर रहे वो, नौकर के घर पे बैठकर पाली खाली बकवास कर रहे वो, नौकर के साथ बैठकर आप व्यक्तिगत बातों में भी जिंदगी बिता रहे वो। हमारे जीवन में देखिए कि संसार में कई सारे लोग ऐसे रहते हैं, अपनी जिम्मेदारी को छोड़ देते हैं। प्रार्थना के समय में पड़ोसी के साथ बात करते रहते हैं, प्रार्थना के समय में दोस्तों के साथ बात करते रहते हैं, प्रार्थना के समय में, वचन के समय में, सुसमाचार के समय में हम सभी काम को छोड़कर, या हमारे कई सारी जिम्मेदारी रहता है, वो सबको छोड़कर हम लोग वेस्ट कामों में क्या करते रहते हैं, हमारे दिमाग को चलाते रहते हैं। कितने लोग ऐसे रहते हैं, बहुत बड़ा गलत है वो। बहुत अपने आप को भूल जाना, अपने आप को खो जाना बहुत बड़ा गलत है। पढ़िए मेरे साथ कुछ वचन को मैं पढ़ना चाहता हूं, देखिएगा यिर्मयाह का उसका दूसरा अध्याय, नीति वचन का 20वां अध्याय 13 वचन पढ़िए। पहले नीति वचन का 20वां अध्याय 13 वचन को पढ़ेंगे हम लोग पहले।
नीति वचन का 20वां अध्याय 13 वचन।
नींद से प्रीति न रख,
नींद से प्रीति ना रख, नहीं तो दरिद्र हो जाएगा।
नहीं तो दरिद्र हो जाए।
नींद मतलब हम लोग जो हमारे शारीरिक आंखों को बंद करके जो रात में सो जाता है ना, केवल वही नींद नहीं है। जीवन में आत्मिक आंखों को बंद करके लोग सो गए हैं, अपने आत्मिक जीवित को बंद करके सो गए हैं, आत्मिक आत्मा को, आत्मा के दरवाजा को बंद करके अपने जीवन में जिंदगी भर सो गए हैं। बाइबल बताता है कि नींद को आप क्या नहीं करना है, प्यार नहीं करना, वरना तो क्या हो जाएगा, कंगाल हो जाएगा, दरिद्र हो जाएगा। तेरे पास जीवन में बहुत कमी हो जाता है। प्रियो, पैसा कमी होगा तो हम कल उसको कमा सकते हैं, सोना चांदी संपत्ति कम होगा तो हम कल कमा सकते हैं, लेकिन तुम्हारा आत्मिक जीवित में अगर घटी हो जाता है, तुम्हारा आत्मिक जीवित में अगर कमी हो जाता है, आत्मिक जीवित में अगर आप गरीब हो जाते हैं, तो उसको कमाने के लिए फिर से आपको टाइम नहीं मिल पाता है। आत्मिक जीवित को हर एक एक मनुष्य ने जगाना जरूरत है। लेकिन एला राजा अपने जिम्मेदारियों को भूल कर कहां पर बैठ गया है? कहां पर बैठ गया है? अपने नौकर के घर पे बैठ गए। नौकर के घर पे, जो अपने संपत्ति को देखभाल करने वाले नौकर के घर पे बैठ गया है। कितना बेवकूफ आदमी, कितना मूर्ख आदमी, देखो कितना मूर्ख आदमी है। पहला हमारे जिम्मेदारी जो संसार में चाहे एक मालिक काम देता है, एक बैंक का काम हो सकता है, एक गार्डन का काम हो सकता है, है ना, एक सेवा का काम हो सकता है, कोई भी काम हो सकता है। अब तो इवन हम लोग अगर पेड़ पौधे में पानी डालते वो भी काम हो सकता है, या हम लोग खाना बनाते वो भी काम हो सकता है, या राजमिस्त्री काम करने वाले एक नौकर, एक मालिक, एक राजमिस्त्री काम हमको देता है। हर एक एक व्यक्ति को इस संसार में अपने अपने परिवार को पालन पोषण करने के लिए एक खेती काम भी करना पड़ता है, एक बाथरूम साफ भी करना पड़ता है, एक राजमिस्त्री काम करना पड़ता है, एक कोई भी एक काम करना पड़ता है। हर कामों में तुम क्या कर रहे हो? काम में मेरा ध्यान नहीं है, मेरा ध्यान काम में नहीं है। हम लोग जब राजमिस्त्री काम करने के लिए जाते थे बचपन में, कुछ लोग ऐसे थे जो मिस्त्री काम करने वाले, जब क्या बोलते बिल्डिंग कॉन्ट्रैक्टर जब आ जाते थे उस समय बाप रे देखते थे ये लोग ऐसे ही काम करते हैं क्या, इधर नीचे लेबर भी हो या मिस्त्री भी हो, फटा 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 काम करते रहेंगे। जैसे एक आधा घंटे में कॉन्ट्रैक्टर छोड़ के चला जाएगा, ठीक है काम कर लो करके, वो जैसे जाएगा वैसे सब लोग क्या करते रहेंगे, बैठ के इधर खाली पुकट बात करते रहते हैं। यानी कि मालिक आएगा उसी के सामने काम है, जब मालिक नहीं रहेगा तो उस समय में काम हमारा नहीं रहता था। ऐसी हर एक एक व्यक्ति का जीवन है। एक सेवा करने वाला जो उनके बॉस रहते हैं वो आएंगे तो उनको दिखाने के लिए सेवा करते हैं, परमेश्वर को दिखाने के लिए नहीं है।
खेती काम करने वाले, खेती में काम करने वाला खेती के मालिक को खुश करने के लिए काम करते हैं, लेकिन सच में उसको जो जिम्मेदारी है, जो उसको पेमेंट मिल रहा है, उसके अनुसार में काम करने करके उसको दिमाग नहीं है। यहां पर एला भी ऐसे ही है, अपने जीवन में सो गया है, अपने राजगद्दी, राजा का उस पद को भूल गया उसने। मैं राजा हूं, प्रजा का काम करना है, प्रजा का सेवा करना है, प्रजा के जरूरतों को पूरा करना है, प्रजा का क्या कमी है, प्रजा के लोगों को भूखे हैं कि प्यासे हैं, क्या कमी है, उसको देखने के छोड़कर नौकर के घर पे जाके बैठ गया है। कितना मूर्ख आदमी है देखो राजा इसने। मैं इसलिए बोल दिया, नाम तो अच्छा है एला का, लेकिन उसका काम क्या है? गंदा है, बहुत बुरा काम है। 2 साल में देखेगा किस प्रकार का जीवन बिता रहा है उसने। एक काम को भूल गया है और दूसरा किसको भूल गया पता है उसने? पढ़िए मेरे साथ यिर्मयाह भविष्यद्वक्ता की किताब, उसका दूसरा अध्याय 32वां वचन देखिएगा, वहां पर क्या लिखा गया है। यिर्मयाह भविष्यद्वक्ता की किताब दूसरा अध्याय 32वां वचन में,
क्या कुमारी अपने श्रृंगार या दुल्हन अपनी सजावट भूल सकती है?
हाँ, कुमारी अपने सजावट, संसार में अगर लेडीज को देखेंगे ना, लेडीज क्या करते हैं अधिकतर अपने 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 आप को सजावट करने में लगे रहते हैं, यानी कि लिपस्टिक हो गया, पाउडर हो गया, है ना, परफ्यूम हो गया, कपड़ा हो गया, बाल गूंदने में हो गया, सोना हो गया, चांदी हो गया, सिंदूर हो गया, हर चीजों में उसका नजर रहता है। कुमारी, एक स्त्री का नजर हमेशा अपना सिंगार में रहता है।
श्रृंगार।
कभी भूलेगा कि वो कभी नहीं भूलेगी। घंटे में एक बार जाएगी आने में दिखने के लिए, घंटे में एक बार जाकर बाल को गूंदेगी, घंटे में एक बार जाकर अपना फेस वॉश करेगी। कितने लोग हैं संसार में मसीहत को, मसीह के लोग थोड़ा सा कम करते हैं, और जो आध्यात्मिक मार्गों में खास करके, चाहे वो मसीह में हो या चाहे कोई भी धर्म में हो, आध्यात्मिक मार्गों में रहने वाले लोगों का सोच यह रहता है कि मेरे खूबसूरत ईश्वर देखे। लेकिन संसार के मार्गों में जीवन बिताने वाले लोगों को देखिएगा, वो औरत लोग हमेशा अपने आप को श्रृंगार करने में रहते हैं। कभी भूलेगी क्या वो? नहीं भूलेगी। Continue next.
दुल्हन अपनी सजावट भूल सकती है।
दुल्हन अपने सजावट को भूल सकती है क्या? हाँ, नॉर्थ इंडिया में मैं बहुत देख लिया उसको, बाप रे बाप रे। क्या मैंने जब एक जगह में सेवा करता था, वहां पर मेरे घर के सामने एक लड़की थी। उस लड़की एक 2 महीने के बाद उसका शादी होने वाला था। 2 महीने के लिए शादी होने वाले बाराती में नाचने के लिए 2 महीने तक डांस क्लास में जाकर डांस सीख के आई थी उस औरत ने, लड़की ने। किसके लिए? अपने शादी में, अपने बाराती में खुद नाचने के लिए 2 महीने डांस क्लास में जा गई थी वो डांस सीखने के लिए।
ये तो मैं पहली बार सुन लिया उसको। यानी कि अपने आप के जीवन में एक क्या बोलते हैं, दुल्हन है ना, दुल्हन अपने आप को दुल्हन इतना अपने जीवन को सजावट करती है कि मैं मेरे बराती में डांस करना है, मैं मेरे शादी में ऐसे कपड़ा पहनना चाहिए, ऐसे सोना पहनना चाहिए, ऐसे प्रकार का मैं क्या बोलना है, क्या मेहंदी लगाना चाहिए, ऐसे झुमका पहनना चाहिए, ऐसे कलर का मैं पहनना चाहिए। इतनी अपने आप को सजावट करते, फ्यूचर प्लान। एक कुंवारी अपने श्रृंगार को नहीं भूल सकती है, लेकिन एक दुल्हन अपने सजावट को नहीं भूल सकती शादी के लिए। लेकिन मनुष्य ने क्या कर दिया है, पढ़िएगा,
तो भी मेरी प्रजा ने
तो भी मेरी प्रजा ने, सारे जगत के लोग किसकी प्रजा है? परमेश्वर की प्रजा है। मेरी प्रजा ने युगों से मुझे क्या कर दिया है?
युगों से मुझे भुला दिया,
भुला दिया है। भूल गए परमेश्वर को, केयरलेस कर दिया परमेश्वर को। 2 साल से परमेश्वर को याद नहीं कर रहे, 1 साल से परमेश्वर को याद नहीं कर रहे, बचपन से परमेश्वर को याद नहीं कर रहे, कई सालों से परमेश्वर का सेवा में आप लोग कदम नहीं बढ़ाए हैं, कितने दिनों से परमेश्वर के साथ प्रार्थना में नहीं बैठे हैं, कितने सालों से बाइबल पढ़ने का आदत को छोड़ चुके हैं। परमेश्वर बता रहे कि मेरी प्रजा मुझको क्या कर दिए हैं? भुला दिए हैं। मेरे पास अगर 500 रहेगा तो मैं उसको भूल नहीं पाऊंगा, मेरे पास अगर 10 रुपए रहेगा तो नहीं भूल पाऊंगा। 10 का नोट या 50 को नोट अगर 5-5 का, 10-10 का, 100-100 का रहेगा तो मेरे पैकेट में कितना पैसा है मैं गिन गिन के रखता हूं बार बार। लेकिन मनुष्य के जीवन में क्या कर दिया है? परमेश्वर को भूल गए। मेरी प्रजा मुझको भूल गया है, मुझको भूल गया, परमेश्वर को भूल गए हैं। एक मेरे जीवन में मेरे जिम्मेदारी को भूल गया, मेरे जीवन में मेरे परिवार को भूल गया, मेरे जीवन में मेरे माता पिता को भूल गया। आपके जीवन में आप अपने पड़ोसी को भूल गए हैं, आपके जीवन में अपने बच्चों को भूल गए हैं, आपके जीवन में अपने पति को पत्नी को भूल गए हैं। उनको पालन पोषण करने में आप क्या कर दिए हैं? भूल गए। साथ में तुम्हें जिम्मेदारी दिए उस व्यक्ति को भी भूल कर आप क्या कर रहे, जिंदगी बिता रहे। साथ में उस व्यक्ति के ऊपर एक और व्यक्ति है, शक्ति है, उस परमेश्वर को भी हम क्या कर दिए हैं? भूल के बैठ गए हैं। रोज वही हमारा जीवन है, रोज वही हालत हमारा जीवन में है। किस रीति से रहता है परमेश्वर को बताए। वो एला राजा भी ऐसे ही था। एला राजा क्या कर दिया? अपने जिम्मेदारी को भूल गया, और जिम्मेदारी वो दिया हुआ परमेश्वर को भी क्या कर दिया उसने? भूल कर किसके घर पे बैठ गया? किसके घर पे बैठ गया है? नौकर के घर पे। अच्छे, इतना एक चीफ, इतना चीफ। पढ़िए एक और वचन पढ़िएगा, यशायाह भविष्यद्वक्ता किताब उसके 32वां अध्याय 8वां वचन।
परंतु परंतु उदार मनुष्य उदारता ही की
परंतु उदार मनुष्य उदारता ही की युक्तियां निकालता है।
युक्तियां निकालता है।
क्या करता है वो? उदार मनुष्य उदारता का ही बातों पर क्या करता है वो? सोचते हैं, उसका दिमाग हमेशा उसी के बारे में सोचता है। जब इंग्लिश में पढ़ेंगे नोबेल करके रहता, नोबेल थिंग्स। नोबेल थिंग्स मतलब एक महान काम, नोबेल काम जो किए हैं, जो महान काम किए उन्हीं को वो अवार्ड मिलता है, वो पुरस्कार मिलता है। बाइबल बताता है कि एक जो व्यक्ति, एक महान व्यक्ति हमेशा महानता के बातों पर क्या करता है वो? ध्यान करता रहता है। लेकिन एला एक महान व्यक्ति है, लेकिन किस काम में वो ध्यान है उसका? चीफ, सिल्ली, गंदे, जो उसके जीवन में जरूरत नहीं था, जो उसके जीवन में वो जरूरत है ही नहीं था उसको। नौकरी घर पे जाकर बैठ के पार्टी करना उसको करो, मैं नहीं बता रहा हूं, लेकिन जीवन भर उसी के जीवन में उसी के घर पे रहकर हाँ अपनी जिम्मेदारी को भूल कर बैठ गया। उसने क्या कर रहा है मैं बाद में बताऊंगा। वहां पर रहकर क्या कर रहे हो? गरीब लोगों के घर पे जाने का गलत नहीं है, अपने नौकर के घर पे जाने का गलत नहीं है, अपने नौकर के घर पे जाकर सोने का गलत नहीं है, अपने नौकर के घर पे जाकर खाने का गलत नहीं है, अपने नौकर के घर के उसके साथ संगति बढ़ाना गलत नहीं है, लेकिन आपके नौकर के घर पे तुम क्या कर रहे हो और उसके साथ क्या कर रहे हो वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। समझ में आ रहा है ना? मनुष्य के जीवन में यही होता है। इसलिए पौलुस ने एक बात बताई हमको। पौलुस ने पवित्र आत्मा के द्वारा प्रेरणा होकर कुछ बात बताए हैं। रोमियो का किताब में वो बातें हैं, पढ़िए मेरे साथ। रोमियो में 12वां अध्याय 6ठा वचन में, रोमियो का अध्याय 12 उसका वचन 6 से अगर पढ़ेंगे तो पौलुस क्या बताता है देखिएगा।
जबकि उस अनुग्रह
राजू पढ़ना रोमियो का।
जबकि उस अनुग्रह के अनुसार
जबकि परमेश्वर के अनुग्रह के अनुसार
जो हमें दिया गया है,
जो हम सभी को दिया गया है,
हमें भिन्न भिन्न वरदान मिले हैं।
वह हमें भिन्न भिन्न वरदान मिला है, काम मिला है, जिम्मेदारी मिला है, गिफ्ट मिला है परमेश्वर के द्वारा हमें, है ना। उस राजा को राजगद्दी दिया गया था, लेकिन मुझे कुछ और चीजें मिला जाता है परमेश्वर के द्वारा, भिन्न भिन्न वरदान मिला जाता है। कंटिन्यू।
तो जिसको भविष्यवाणी
तो जिसको भविष्यवाणी का दान मिला हो वह विश्वास के परिणाम, विश्वास के परिमाण के अनुसार क्या करे? भविष्यवाणी करे। तू अगर भविष्यवाणी करने वाला है तो विश्वास के अनुसार, विश्वास के परिणाम के अनुसार क्या करो? जितना आपके जीवन में विश्वास है उतना आप क्या करना? भविष्यवाणी करना। इसलिए यशायाह ने, इसलिए यिर्मयाह ने, इसलिए हिजकिय्याह ने, इसलिए दानिय्येल ने, इसलिए होशिया ने, इसलिए कितने हबक्कूक, ऐसे कितने लोगों ने क्या कर दिया? भविष्यवाणी किया। उन भविष्यवाणी को परमेश्वर आज हमारे हाथ में दिया है। अगर आप भविष्यवाणी करना चाहता है, तुम्हारे विश्वास बाइबल के द्वारा आकर उस बातों को क्या करना, तुम लोगों को सुनाओ। अगर परमेश्वर ने तुम्हें उस वरदान दिया है तो भविष्यवाणी करना। कंटिन्यू।
यदि सेवा करने का दान मिला हो तो सेवा में क्या करना? लगा रहना। अगर तू सेवा करने के लिए आया है तो क्या करना है? सेवा को करते रहना। कुछ लोग अभी हम लोगों को क्या कर दिया गया है, कई सारे ऐसे काम दिया गया परमेश्वर ने, ऐसे बच्चों के बीच में सेवा करने के लिए दिया गया है, बीमारी लोगों के बीच में सेवा करने के लिए दिया गया है, तकलीफों में रहने वाले लोगों के बीच में सेवा करने के लिए दिया गया है, कितने कंगालों के बीच में सेवा करने के लिए परमेश्वर ने मौका दिया है। अगर आपको सेवा करने का वरदान अगर परमेश्वर दिया है तो तुम क्या करना, सेवा करने में लगे रहना, लगे रहो, सोना नहीं। आपको इसलिए बताया मैंने, जो व्यक्ति सो जाता है उसके जीवन में क्या आएगा? कंगाल आएगा। अगर तू भविष्यवाणी करने वाला है, उसको छोड़कर, प्रचार करने का छोड़कर जिंदगी भर सो जाएगा, वचन का कमी तुम्हारे जीवन में आ जाता है। सेवा करने वाला व्यक्ति अगर सोकर सेवा ना ही करेगा तो तुम्हारे जीवन में कैसे आत्मा मिल पाएगा? जिंदगी भर घर पे बैठ कर प्रार्थना करते रहेंगे तो आत्मा दौड़ के आएगा क्या? सेवा करना है, सेवा करना है, लोगों के बीच में जाकर सेवा करेंगे तो आत्मा हमारे जीवन में जरूर परमेश्वर देता है। सेवा करने वाला हो तो सेवा करते रहो, लगा रहो। नेक्स्ट, यदि कोई सिखाने वाला हो तो सिखाने में लगे रहो, लगे रहो, लगे रहो, मतलब कंटिन्यूस, उसको स्टॉप मत करना। तुम्हारे जिंदगी भर उसको क्या करना है, तुम उस जिम्मेदारी को फुलफिल करते रहो, लगे रहो। जो उपदेश हो वह उपदेश देने में लगे रहो। दान देने वाला उदारता से क्या करना है, दान दे। अगर कई लोग जीवन परमेश्वर आपको कई सारी चीजों को दिया है, धन संपत्ति दिया है, पैसा दिया है, अच्छे अच्छे नौकरी दिया है, अच्छे अच्छे कमाने के लिए जरिया परमेश्वर ने दिया है, वो आपके व्यक्तिगत जीवन के लिए नहीं है, वो आपको इसलिए दिया है ताकि वो एक कलीसिया में आप जुड़ चुके हैं, उस कलीसिया की जिम्मेदारी को आपको उठाना है, कलीसिया के जरूरत को आपको उठाना है, कलीसिया के विश्वासियों का जरूरत को आपको पूरा करना है। कलीसिया में कई सारे काम वहां पर रहता है, उस कामों में आप अगर दान करने का एक सामर्थ्य परमेश्वर दिया है, दान करने में आप लगे रहो। दान भी कहीं से लोग अपने प्रोटेक्शन में रख कर देते हैं। मैं कहीं से लोगों को देखा हूं, कहीं से लोग देखा हूं, बहुत से लोग क्या करते हैं ना, हाँ हम हर महीना में क्या करते हैं, दसमांश निकाल के रखते हैं, हर महीने में हम लोग ऑफरिंग को निकाल के रखते हैं। तो कहाँ पे रखते हैं? कलीसिया में नहीं डालते हैं। बाप रे, कलीसिया में डालेंगे तो उनका नाम कैसे मिलेगा उसमें? इसलिए हम क्या करते हैं, वो पैसे को हम क्या करेंगे, हमारा सिक्योरिटी में रखेंगे। जब पास्टर लोगों को जरूरत पड़ेगा तब पास्टर लोगों को एक ही बार देंगे, या कलीसिया में किसी को जरूरत पड़ेगा कलीसिया में एक ही बार देंगे। क्योंकि जब एक ही बार विश्वासी को दे देंगे तो विश्वासी क्या करेगा, ओ फलाना व्यक्ति मुझे क्या कर दिया है, मदद किया है, ओ कलीसिया में यही व्यक्ति, यानी कि पर्टिकुलर नाम आपको याद आता है उस समय में। इसलिए वो लोग क्या करते हैं, अपने दसमांश को, अपने भेंट को सब अपने घर पे इकट्ठा करके रखते हैं। कभी कभी एक बार दो बार क्या करते हैं, उसको लाके कलीसिया में एक व्यक्ति को दे दे, ताकि अपना नाम क्या हो जाना चाहिए उनके हृदय में बने रहे। मतलब आप परमेश्वर के लिए नहीं देना चाहते हो, आप अपने नाम बढ़ाने करने के लिए क्या करना चाहते हैं, देना चाहते हैं।
कलीसिया का नाम आगे आना चाहिए, कलीसिया का नाम ऊंचा रहना है, कलीसिया हमेशा फैलना चाहिए, ना कि तुम्हारा खुद का नाम, ना कि तुम्हारे खुद का घर का नाम। इसलिए प्रियो, ये आदत मनुष्य के जीवन में बहुत बुरा है। परमेश्वर बता रहा है कि अगर देने का सामर्थ्य अगर आपके अंदर है तो क्या करते रहना, देते रहना। वो भी आपके जीवन में परमेश्वर ने दिया हुआ एक वरदान है, है ना। हाँ, जो अगुवाई करे वह उत्साह से करो, जो दया करे वह हर्ष से करो। ऐसे आप कंटिन्यू पढ़ेंगे तो हर एक एक व्यक्ति को परमेश्वर ने एक एक जिम्मेदारी पवित्र आत्मा के द्वारा दिया है। उस जिम्मेदारी में क्या करना, आप लोग हमेशा लगे रहना चाहिए। एला क्या कर दिया, राजगद्दी को छोड़कर क्या कर दिया, अपने काम को वो भूल गया है। राजा का काम को भूल के जिंदगी बिता रहा है उसने, बहुत बड़ा गलत कर रहे हैं। पहला, एला नाम तो अच्छा है लेकिन एला का काम बुरा है। दूसरी, राजा एला ने एक जिम्मेदारी का राजा अपनी जिम्मेदारी को भूल के क्या कर रहा है, अनजान के जैसे, आम आदमी के जैसे अपने जीवन को गलत रास्ता में लेके जा रहे हैं, अपनी जिम्मेदारी को भूल गए। तीसरा, एला राजा का बुरा आदत क्या है पता है? क्या पता है एला का राजा का? एक बहुत बड़ा पियक्कड़ आदमी था वो। कौन? एला राजा। देखो पढ़ेंगे पहला राजाओं का 16 अध्याय, पहला राजाओं का अध्याय 16, वहां पर क्या लिखा है देखिएगा, ठीक है, वचन 9। जब वह तिरसा में अरसा नामक भंडारी के घर में था, मैंने बोल दिया भंडारी के घर पे है अभी वो अपने नौकर के घर पे, जो उसके तिरस वाले भवन का प्रधान था, पीकर मतवाला हो गया था। तीर का पीकर, दारू पीकर, क्या कर रहे हो जोशुआ, क्या कर रहे हैं? एला राजा तीसरा काम क्या कर रहे हैं? दारू पीकर उस नौकर के घर पे क्या कर दिया वो, बहुत नशे में पड़ गया है, नशे में पड़ गया। यानी कि एक राजा, एक प्रजा लोगों को पालन करने वाला, एक अच्छा राजगद्दी में बैठने वाला, इज़राइल यानी कि परमेश्वर के लोगों को अच्छे रास्ते में चलाने वाला राजा, एक तो अपनी जिम्मेदारी को भूल कर उस नौकर के घर पे बैठकर पार्टी कर रहा है, और उस पार्टी में दारू पीकर क्या हो गया वो नशे में पड़ गए, नशे में, अपने आप के ऊपर उसको ध्यान नहीं। एक बहुत बड़ा मतवालापन था उसके जीवन में, बहुत बड़ा मतवालापन। जब भी देखो दारू पीने की आदत था, जब भी देखो दारू पीने की आदत था।
कई सारे लोगों को कुछ कुछ आदत रहती है, कुछ बहुत सारे लोगों को अलग अलग प्रकार का एक नशा रहता है, पता है आप लोगों को? कुछ लोगों को दारू पीने का आदत रहता है, दारू पीकर नशे में जाना। कुछ लोगों को लड़कियों का नशा रहता है, कुछ लोगों को ड्रग्स लेने का नशा रहता है, कुछ लोगों को पैसे के नशा रहता है, कुछ लोगों को टीवी के नशा रहता है, कुछ लोगों को सीरियल का नशा रहता है, कुछ लोगों को मूवी के नशा रहता है, कुछ लोगों को मूवी सॉन्ग्स का नशा रहता है, कुछ लोगों को जोक्स का नशा रहता है, कुछ लोगों को कॉमेडी शो देखने का नशा रहता है, कुछ लोगों को, है ना, ऐसे लिस्ट बताएंगे तो बहुत बड़ा लिस्ट हो जाता है ना। समझ में आ रहा है हम लोगों को। दारू पीना भी एक नशा है, उसको वो नशा है, हम लोगों को दूसरे प्रकार का नशा है, है ना। कुछ लोगों को खाने में, जब भी देखो खाने में ही नशा, खाते रहना खाते रहना, स्पेशल स्पेशल खाते रहना है, है ना। कुछ लोगों को बाहर घूमने का नशा, जब भी देखो घर पे रहने नहीं रहेंगे नहीं वो, है ना। अभी जाओ तुम लोग कुछ जवानों के घर पे जाओ, तुम्हारे फ्रेंड्स को ढूंढते आप जाओ उनके घर पे, कहाँ है दोस्त? अरे वो तो गया है, उसका पैर में क्या है, कुत्ता का लकीर लगा हुआ है, है ना। कुत्ता का पैर जैसे रहेगा ना, कुत्ता रहेगा क्या? हमारे मैक्स और रॉकी को छोड़ देंगे, यीशु परेशानी में गिर जाते हैं। <laughs> सर वो भाग गए सर, उधर से दिख नहीं रहा है। हाँ, कुत्ता के जैसे कुछ लोगों का पैर रहता है, वो उनको नशा है वो, है ना। कुछ लोग गेम्स, हम बचपन में धूप में जाते थे, बाप इतना कड़क धूप रहता था, फिर भी उसमें गेम खेलते थे, हम क्रिकेट खेलते थे। कड़क धूप उधर खड़ा होने के लिए नहीं होता है, लेकिन वही जगह में मम्मी बोलती है जाओ एक क्या बोलते हैं बिंदी के नंतर, एक गड़ा पानी लेके आना, एक बकेट पानी लेके आना। पानी नहीं बोलेंगे तो हम बोलते थे शाम में थोड़ा सा धूप रहता था, मम्मी अभी बहुत धूप है हम बाद में जाएंगे बोलते थे हम लोग। धूप नहीं देखते हैं, बारिश में तो अंटा, बचपन में अंटा खेलने का, बारिश आए कुछ भी नहीं, कुछ भी हो जाए, अंटा खेल के अंटा जीत के पैकेट में रखते थे, पैकेट भीग के पूरा गंदा हो जाता था। घर पे आने के बाद हम लोगों को डंडा हो जाता था। पप्पा तो उठा उठा के फटका देते थे हमको, खेलेगा तुम क्रिकेट जाके, खेलेगा तुम अंटा जाके, खेलेगा तुम लट्टू जाके। जब भी देखो वही नशा रहता है। ऐसे हर एक एक व्यक्ति को एक नशा रहता है। नशा मनुष्य के जीवन में क्या है, वो बहुत बड़ा खतरा है। बाइबल बताता है खास करके दारू पीने वाले व्यक्ति को, जो व्यक्ति अपने जीवन में दारू के नशे में है ना, उन लोगों को परमेश्वर ने कुछ बात बताना चाहता है सोलोमन के द्वारा। क्या बताता है देखिएगा, नीति वचन का 23वां अध्याय में, नीति वचन का 23वां अध्याय में उसका 30वां वचन में क्या लिखा है पता है?
देखिएगा मैं पढ़ूंगा 30 वचन में, उनकी जो दाख मधु देर तक पीते हैं और जो मसाला मिला हुआ दाख मधु ढूंढने को जाते हैं। ठीक है ना, 30, 32, 30, जब दाख मधु, ओके 31, जब दाख मधु लाल दिखाई देता है और कटोरे में उनका सुंदर रंग होता है, और जब वह क्या है वो धार के, हाँ, जब वह धार के साथ उंडेला जाता है तब उसको ना देखेगा। अंत में सर राजू पढ़ो उसको, 30 से पढ़ना राजू, हाँ 30 से लेकर 32 तक।
उनकी जो दाखमधु देर तक पीते हैं और जो मसाला मिला हुआ दाखमधु ढूंढने को जाते हैं, जब दाखमधु लाल दिखाई देता है और कटोरे में उसका सुंदर रंग होता है, और जब वह धार के साथ उड़ेला जाता है तब उसको न देखना, क्योंकि अंत में वह सर्प के समान
हाँ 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 हम्म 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 क्योंकि अंत में वह सर्प के समान क्या करेगा, ढसता है।
डसता है।
जब एक व्यक्ति को दारू पीते समय में वो दिखने को बहुत अच्छा रहता है, ग्लास में बहुत अच्छा रंगीला दिखता है, पीते समय बहुत अच्छा टेस्ट लगता है। कई सारे लोगों को देखिएगा, जब वो दारू को शरीर के अंदर घुसा देता है, जब वो दारू को आप एक मनुष्य जब अंदर उंडेल देता है, बाइबल बताता है कि वो अंदर जाने के बाद क्या करेगा, तुम्हें सांप के जैसे आपको वो डसेगा। कितने परिवार के लोगों का जीवन हम देखे हैं, कितने परिवार लोग अपनी संपत्ति को बेच दिए केवल दारू पीने की आदत के कारण। दारू पीने के पैसे नहीं, हमारे तरफ जाएंगे तो दारू पीने के पैसे नहीं गए तो घर पर रहने वाला स्टील का बर्तन क्या करेंगे, बेच देते हैं। दारू पीने के लिए पैसा नहीं रहेगा तो पत्नी का झुमका क्या करेंगे, बेच देते हैं। दारू पीने के लिए पैसा नहीं रहेगा तो क्या करेंगे, अपना अंगूठी बेच देते हैं, अपना वॉच को बेच देते हैं,
किडनी बेच देते
किडनी भी बेच देते हैं। <laughs> अम्मा किडनी भी बेच देते हैं, देखो।
आईफोन के लिए नहीं, दारू पीने के लिए।
हाँ हाँ, दारू इतनी एक, देखो बाइबल कभी झूठ नहीं होता है। जब वो अंदर घुस जाता है ना, वो सांप के जैसे डसता है वो, आपको पता नहीं चलेगा। उसके जहरीले के कारण तुम्हारा परिवार नाश हो रहा है, उसके आदतों की वजह से तुम्हारा बच्चों के जीवन नाश हो रहा है, उसके आदतों की वजह से तुम्हारे व्यक्ति का जीवन नाश हो रहा है, अपने शरीर भी, खुद का शरीर भी क्या हो रहा है वहां पर नाश हो रहा है। बाइबल में बताता है कि एक दारू पिया व्यक्ति हमें अधिकतर वो अन्याय करते रहता है। देखिएगा, नशे के एक मतवालेपन होकर छोटे छोटे बच्चों के साथ क्या किया जा रहा है, अत्याचार किया जा रहा है ना। छोटे छोटे बच्चों को रेप किया जा रहा है, 9 साल के बच्ची को, 8 साल के बच्ची को रेप किया जा रहा है। 4-5 लोग मिलकर रास्ते में जाने वाले जवान औरत को लेके जाकर क्या कर रहे हैं, नशे के मतवालेपन होकर उसको ले जाकर मर्डर करते हैं, उसके साथ रेप करते हैं, अत्याचार करके उसको नाश कर रहे हैं। कितने लोग मतवालेपन में पत्नी को गुस्से में मारने को जाकर कितने पत्नी लोगों को मर्डर कर दिए हैं। मतवालेपन में कितने औरत लोग अपने पति को मर्डर कर दिए हैं। कितने न्यूज हमको देखने को मिलता है। बाइबल झूठ नहीं बोलता है। जब एक व्यक्ति जब दारू पीता है, उसके जीवन में बहुत सारे गलत वो करता है, उसके होश में नहीं रहता है वो। इसलिए बाइबल में वही नीति वचन में एक और वचन लिखा गया है, पढ़िएगा। वही नीति वचन में एक जगह में और कुछ लिखा है, देखिएगा। 31वां अध्याय उसका चौथा वचन में क्या लिखा है देखिएगा।
हे लमूएल,
हाँ, हे लमूएल,
राजाओं का दाख मधु पीना
राजाओं को दाख मधु पीना वो उनको शोभा नहीं देता है।
उनको शोभा नहीं देता,
राजाओं को दाख मधु पीना है कि दारू पीने का शोभा नहीं मिलता है। तुम अपने घर पे राजा हो, हर एक पिता घर का क्या होता है, वो राजा होती है कि नहीं, होता है कि नहीं? हाँ, हर एक पिता उसके घर के लिए राजा वही है, हर एक माँ अपने घर के लिए वही रानी है। लेकिन राजा ही इधर दारू पी के आ जाएगा, घर पे रहने वाले बच्चे प्रजा क्या करेंगे? बाप का भी आदत को सीख लेते हैं, आराम से सीख लेते हैं, है कि नहीं, है ना? राजा ही दारू पीकर सो गया है तो प्रजा बच्चे क्या करेंगे, सीखेंगे। बाइबल बताता है कि राजा को दाख मधु पीना शोभा नहीं करता है, वो अच्छा नहीं उसके लिए। कंटिन्यू,
और मदिरा चाहना रसोई को नहीं फबता।
सॉरी,
और मदिरा चाहना
हाँ हाँ, और मदिरा चाहना रईसों को नहीं फबता।
रसोइयों को नहीं,
हाँ, कंटिन्यू।
ऐसा न हो कि
ऐसा न हो कि पीकर व्यवस्था को भूल जाए और किसी दुखी के हांक को मारे। यानी कि जब एक व्यक्ति जब दारू पीता है, जब एक व्यक्ति नशे में गिर जाता है, अपनी जिंदगी को भूलकर उसके साथ कई सारे गलत करता है। आज कितने नेता लोग हैं, नेता लोग पैसे के नशे में हैं, इसलिए प्रजा का दुख उनको नहीं समझ में आ जाता है। मैं सबके नहीं बता रहा, कुछ लोगों को बता रहा हूं। एक राजा के पद में वो लोग, नेता लोग, एक सेवक लोग राजा के पद में हैं, पास्टर लोग राजा के पद में हैं। हम सब लोग हमारे जिम्मेदारी को इसलिए भूल रहे हैं क्योंकि उस एला राजा को दारू पीने की आदत था। आज हर एक एक राजा अपने घर पर रहने वाले राजा को एक पैसे का नशा होगा, एक नाम कमाने का नशा होगा, एक अपने आप को बड़ा करने का नशा में होगा। इस नशे में आकर प्रजा के बारे में कोई भी चिंता नहीं कर पा रहे हैं, प्रजा के जरूरतों को कोई फुलफिल नहीं कर पा रहे, प्रजा को दुख दे रहे बिना, विश्वासी को दुख दे रहे बिना उस विश्वासियों को अच्छे रास्ते में लेके जाने के लिए कोई सोच नहीं ले पा रहा है। बाइबल बता रहे कि राजा को दाख मधु पीना वो शोभा नहीं करता है। ऐसा हो जाता है कि व्यवस्था को भूल जाएंगे, आज्ञा को भूल जाएंगे। कितने पास्टर लोग मैं देखा हूं, कितने पास्टर लोग देख भी रहा हूं, फ्यूचर में देखूंगा भी।
कि पैसे के नशे में, अपने नाम को बड़ा करने के नशे में एक विश्वासी का एक दर्द को नहीं समझ पा रहे, विश्वासी का जीवन क्या नहीं समझ पा रहे। बाइबल बताता है कि एक व्यक्ति अगर पाप से मुड़कर अगर पवित्र रास्ता में आ जाएगा, कहां पे खुशी होगा? स्वर्ग में खुशी होगा। लेकिन वही एक व्यक्ति को, वही एक विश्वासी को बर्बाद करने में आज सेवक लोग लगे हुए हैं। तो ये किस चीज का एक नशा है बताएगा, है ना? संसार के लोग एक व्यक्ति, एक बहन को या एक बेटी को 4-5 लोग मिलकर दारू पीकर उसको अत्याचार करके मार डालते हैं, लेकिन कलीसिया के अंदर सेवक लोग एक विश्वासी के साथ क्या कर रहे हैं? अन्याय करते हुए उस विश्वासी का जीवन को क्या कर रहे हैं? आज बर्बाद कर रहे हैं। उनको और इनको कोई फर्क नहीं होता है। इसलिए कोई भी व्यक्ति को कोई भी चीज का नशा बहुत ही बहुत ही वो डेंजर है। कोई भी चीज का नशा तुम्हारे जीवन में नहीं रहना चाहिए। अगर रहेगा वो नशा ही तुम्हें तुम्हारे जीवन में क्या करेगा? नाश कर डालेगा। क्या होगा पता है? एला ने उस नौकर के घर पे जाकर दारू पीकर सो गया है, मतवालापन हो गया है। लेकिन एला के रथों का एक सूबेदार था। एला का युद्ध करने का जो रथ होता है ना, घोड़ा का रथ हो, हाथी का रथ हो, रथों का इंचार्ज एक व्यक्ति था। उसका नाम क्या है पता है? जिमरी। उस व्यक्ति ने, उस राजा पीकर मर गया है, अच्छे मौका है, इसलिए उस व्यक्ति ने उसके ऊपर गिर के क्या कर दिया? मार डाला। देखो, एला के रथों का सूबेदार, एला का नौकर क्या कर दिया? राजा को मार डाल दिया। कारण क्या है? उस जिमरी को पता चला क्या करके, ये तो कोई यूज नहीं है, डेली दारू पी पी के क्या हो गया है, जीवन को बर्बाद कर दिया। अब नेक्स्ट इसका राजगद्दी को क्या करें, हम हासिल करेंगे, इसका जीवन को नाश कर डालेंगे। गया उसने, जाकर क्या कर दिया, उसके ऊपर गिरकर उसको मार डाला। मार डालते समय में जिस नौकर के घर पे यह है, वो नौकर भी राजा को नहीं बचा पाया। बचाया क्या? नहीं। एक नौकर के घर पे है जो नौकर एला के संपत्ति के सूबेदार है, और एक दूसरे नौकर है जो एला के रथों का सूबेदार है। वो सूबेदार जो है इसके ऊपर चढ़कर उस एला को मार रहे हैं, लेकिन वो दूसरे नौकर उसको बचाने के लिए नहीं आ रहे। कारण यही है कि एला का गलत, एला का मतवालापन, एला का दारू पीने का आदत, दारू पीकर अपने आप को भूल कर क्या कर दिया, अपने जीवन में वो गलत कर डाला। इसलिए पहली एला के जीवन में एला नाम तो अच्छा है, लेकिन एला का काम बहुत गलत था। दूसरा क्या है, एला एक ऐसे व्यक्ति था, अपने जिम्मेदारी को भूलकर क्या कर दिया उसने, अपने जीवन को एक सिंपल से जीवन बिताने के लिए वो चाहता था। जिम्मेदारी को भूल गया था उसने, परमेश्वर को भूल गया था उसने।
तीसरा, एला का जीवन में एक मतवालापन का बुरा आदत उसके जीवन में उसको नाश कर डाला, है ना। एक बुरा आदत उसको उसके जीवन में क्या कर दिया? नाश कर डाला। चौथी आदत एला के जीवन में क्या है पता है? एला का बाप ने जो काम किया, एला का बाप ने जो गलत किया, एला के बाप ने कौन? बादशाह ने जिस पाप के रास्ते में जीवन बिताया, जिस दुष्टता के मार्गों में जीवन बिताया, वही दुष्टता के मार्गों में कौन भी जीवन बिता रहा है अभी? एला भी जीवन बिता रहा है। बाइबल बताता है कि पढ़िएगा पहला राजाओं की किताब उसका 16 अध्याय, पहला राजाओं की किताब उसका 16 अध्याय, 16 अध्याय का 12 वचन को मैं पढ़ूंगा, देखिएगा। 13, सॉरी माफ कीजिएगा, 13 में, वो हमको 12 में है, यहाँ पे 13 में, ठीक है। हाँ, यानी कि एला का चौथा एक काम था, ये था कि जो बाप का जो पाप है, मैंने पिछले बार बताया था ना बाप का काम क्या क्या था, चार को चीज मैंने बताया था लगभग। जो बाप बादशाह ने, वो भी राजा होकर परमेश्वर को भूलकर किस प्रकार से मनुष्यों को यानी कि लोगों को, इज़राइल लोगों को पाप के रास्ते में लेके जाने वाला था, उसी रास्ते में बाप का सेम एटीट्यूड किसके अंदर आ रहा है? एला के जीवन में आ रहा है। एला थोड़ा सा भी नहीं समझ पा रहे कि मेरे बाप ने ऐसे काम किया, मेरे बाप ने ऐसे एक गंदा काम किया, मेरे बाप के कारण मेरे घर के सभी लोगों को श्राप आने वाला परमेश्वर करके कभी भी नहीं बदला उसने, कभी भी अपने जीवन को नहीं बदला। मनुष्य ने बदलने के लिए नहीं चाहता है, लेकिन एला के जीवन में भी यही था आदत। देखिएगा, पढ़िए उस वचन को, 13 वचन।
इसका कारण बासा के
इसका कारण बासा के सब पाप और उसके पुत्र एला के भी पाप थे। बासा उसके पाप, जो पाप किया वही पाप कौन कर रहा है अभी? एला भी कर रहा है। देखो, जो मेरे पूर्वजों ने गलत किया, जो मेरे बाप ने पाप किया, जो मेरे बाप ने जो पाप किया, वही पाप को अगर मैं भी करूंगा तो परमेश्वर किस प्रकार का क्रोध भड़केगा बताइएगा। बाइबल बताता है कि परमेश्वर को यह क्रोधित लगा है, परमेश्वर इनके पापों को देखकर बहुत क्रोधित हो रहे, बहुत गुस्सा हो रहे। और एक बार परमेश्वर ने येहू के नबी के द्वारा भविष्यवाणी किया था ना, बादशाह का परिवार क्या हो जाएगा, पूरे खानदान नाश हो जाएगा करके। उसी प्रकार से बादशाह के कारण, एला के कारण, एला और बादशाह का खानदान क्या हो जाएगा, जिम्री राजा के द्वारा पूरा नाश, पूरा उसका खानदान पूरा साफ हो गया। कोई भी उसके घर पे ना बच्ची है, ना बेटा है, ना पुरुष है, ना स्त्री है, कोई भी नहीं बच पाए। सब लोगों को जिम्री क्या कर दिया, मारकर नाश कर दिया। जीवन में पाप करने से, जीवन में पाप करने के कारण आकान अपने परिवार को क्या करना पड़ा, खोना पड़ा। घर पे पाप करने के कारण अनन्या और सफीरा अपने परिवार को क्या करना पड़ा, नाश होना पड़ा। जब पाप एली के घर पे आ गया, एली के परिवार भी क्या हो गया? नाश हो गया है। जब पाप आदम और हव्वा के जीवन में आ गया, आदम और हव्वा दोनों पति पत्नी के जीवन में क्या हो गया? परमेश्वर की महिमा को वो लोग खो बैठे। यानी कि पाप एक ऐसी जहरीली चीज है, तुम्हारे परिवार को, तुम्हारे जीवन को, तुम्हारे व्यक्तिगत जीवन को क्या करेगा? वो नाश कर डालता है। इसलिए पाप से दूर रहो, पाप से भागो, पाप से भाग जाना चाहिए। पाप से आप और हमको कोई मतलब नहीं, पाप से आप और हमको कोई भी लाभ नहीं। भला एक सेकंड के लिए, एक दिन के लिए आपको खुश मिलता होगा, ये संसार के अंदर आपको अच्छे लाइफ मिलता होगा, लेकिन मरने के तुरंत तुम्हारे जीवन में बहुत बड़ी नुकसान तुम्हारे पाप के कारण आपको मिलने वाला है। इसलिए प्रिय परमेश्वर के लोगों, तुम्हारे जीवन में पाप से दूर रहिए, पाप से अलग हो जाइए। पाप ने, मेरे बाप ने पाप किया, वो पाप मैंने नहीं करना है। तुम्हारे पूर्वजों ने जो पाप किए हैं वो पाप मत करो। वो मेरे पूर्वजों ने यही रास्ते में आ गए, हम लोग भी वही रास्ते में आ जाएंगे। मेरे बाप दादों ने यही मानते आ गया, हम भी मानते आ गए। एक रोमन कैथोलिक बहन को मैंने सुसमाचार एक बार प्रचार किया, आरसी रोमन कैथोलिक बहन को। बाइबल के अनुसार मरियम को पूजना गलत है। बाइबल के अनुसार मरियम के नाम में आराधना करना, मरियम के नाम में प्रार्थना करना गलत है। बाइबल के अनुसार यीशु के नाम से प्रार्थना करना है, यीशु पर विश्वास करना है, यीशु ही आपको मार्ग दिखाता है। जब मैंने बताया, उस बहन ने क्या बताया पता है आपको? मेरे पूर्वजों ने यही मानते आए हैं, हम भी क्या करेंगे, इसी को मानेंगे। ओ मतलब मेरे पूर्वजों ने जो उस रास्ते में आए उसी रास्ते में हम आएंगे, लेकिन बाइबल जिस रास्ते में हमको चलाना चाहता है उस रास्ते में हम लोग जीना नहीं चाह रहे हैं ना। यही ना है, यही है हमारे जीवन में। जब मुझे समझ में आ जाता है बाइबल के द्वारा कि मैं ये चीज़ करने का गलत है, उस आदतों को, उस चीज़ों को, उस विश्वास को मेरे जीवन से क्या करना है, हटाना जरूरी है, मेरे जीवन से हटाना है। अगर आपको बाइबल बात करता है, अगर आप परमेश्वर का वचन आपको बात करता है, उस समय में आपका जीवन को बदलना आवश्यकता है। नहीं, मैं जैसे पहले से मेरे पूर्वजों ने जैसे थे उसी रास्ते में अगर मैं रहूंगा करके, अगर आपके जीवन अगर ऐसे लेके जाएंगे, एला का जीवन आपका खचित है। विलाप गीत अध्याय 5 उसका 7वां वचन।
पाप किया।
हमारे पुरखाओं ने पाप किया और एक मर मिटे हैं, मर मिटे हैं। हमारे पूर्वकों ने जो पाप किया वो क्या हो गया अभी? मर मिट गए, मिट गए, मिट गए मतलब एरेज करना ना, एरेज। वो अभी उनका नाम और निशाना, नाम तो है उनका, निशाना कोई भी अभी नहीं है, है ना। आप देखिए इज़राइल के हिस्ट्री पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा, जब जब ये पाप किए तब तब परमेश्वर का क्रोध उनके ऊपर भड़कते रहेगा। ऐसे जब मनुष्य के जीवन में पाप आ जाता है, हमारे जीवन में परमेश्वर क्या करेगा, ऐसे मिटा डालेंगे। 16 वचन पढ़ेंगे अभी, यहाँ पर बहुत एक वचन है। हमारे सिर पर का मुकुट गिर पड़ा है, हम पर हाय, क्योंकि हमने क्या कर दिया है, पाप के। हमारे सिर पर का मुकुट यानी कि परमेश्वर का उद्धार, परमेश्वर की महिमा, परमेश्वर की दया, परमेश्वर की कृपा, परमेश्वर का प्रेम, परमेश्वर के हर आशीष है मेरे सिर का वो क्या है? मुकुट है। मेरा मुकुट क्या हो गया? अभी गिर पड़ा है। बहुत से लोग बिना मुकुट से क्या करें, जिंदगी बिता रहे हैं, बिना मुकुट से जिंदगी बिता रहे हैं। संसार के लोग बिना मुकुट से जिंदगी बिता रहे हैं, उनके मुकुट का आवश्यकता नहीं है। इसलिए पौलुस ने बताया, मैंने मेरा मुकुट को क्या कर दिया? पाने वाला हूं। सबको एक एक मुकुट मिलने वाला है। वो मुकुट क्या है? परमेश्वर का उद्धार। परमेश्वर मेरे और आपके जीवन में भी परमेश्वर का उस मुकुट गिरा हुआ है, कारण मेरे पाप की वजह से, हमारे पूर्वजों के पापों को हम करने की वजह से हम लोगों का मुकुट हम खुद क्या कर हमारे हाथों से निकाल के उसको फेंक रहे हैं। आज गिरा हुआ तुम्हारा मुकुट को क्या करो? पहन लो। ज़क्कई ने मुकुट को पहन लिया। ज़क्कई ने यीशु मसीह को अंगीकार करके जब अपने पापों से मोड़कर जीवन बिताया, परमेश्वर ने कहा आज इस परिवार को क्या हो गया? मुकुट मिल गया है। मुकुट मिला है कि उद्धार मिला है? उद्धार ही मुकुट है मनुष्य का, है ना। मेरा मुकुट क्या है? मेरा उद्धार है। उद्धार मिल गया, मुकुट मिल गया ज़क्कई को। आज कितने लोग जीवन में आज मुकुट चाहिए? एली भी क्या कर दिया? मुकुट को खो बैठा। क्यों? पाप के कारण। इसलिए पाप मेरे और आपके जीवन में बहुत ही खतरा है। इसलिए तुम्हारे जीवन को आज ही इसी वक्त वचन के अनुसार पवित्रता से जीवन बिताने के लिए कोशिश करें। एली के जैसे नाम अच्छे रखकर काम को बुरा मत करें। एली के जैसे तुम्हारा जिम्मेदारियों को भूलकर अपने आप को खो नहीं बैठना चाहिए। और तीसरा, एली के जैसे कोई भी एक नशे में आप ना रहें। एली का पियक्कड़ होने का, यानी कि दारू पीकर मतवालेपन में जीवन बिताने का एली को अच्छा लगा। उसके जीवन मतवालेपन में ही उसका जीवन नाश हो गया। वैसे तुम्हारे जीवन में भी जो आदत तुम्हारे अंदर है, जो नशा तुम्हारे अंदर है, वही नशा ही आपको एक दिन क्या करेगा? विनाश के रास्ते में लेके जाएगा। यीशु मसीह ने क्या कहा? जो तलवार पकड़ेगा तलवार से ही क्या होगा? वो मर जाएगा। जिस मतवालेपन आपके अंदर है, वही मतवालेपन से ही एक दिन क्या करेंगे आप लोग? चला जाएंगे। बहुत बाइक रेस करने वाला आदमी क्या करेगा? रेस में बाइक चलाते रहता है, उसका एक जीवन वहीं पे अटक जाएगा। एक दिन उसी से उसको फुल स्टॉप आएगा। अगर आप एक मूवी देखने का आदत है, अगर आपको कोई भी ऐसे संसार में कोई भी पाप, कोई भी एक नशा आपके जीवन में है, उसी नशा ही आपको आपके जीवन में क्या करेगा? वो फुल स्टॉप करेगा। एक गुटखा खैनी खाने वाला है, आपको उसी से परमेश्वर फुल स्टॉप डालने वाले हैं। आप रोडिज्म करने वाले हैं, परमेश्वर उसी से आपको फुल स्टॉप करने वाले हैं।
अगर आप लोग पैसे के नशे में हैं, पैसा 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 पैसा, उसी से आपको फुल स्टॉप आने वाला है। जब तुम्हारा पैसे से कुछ भी आप लोग नहीं कर पाएंगे, ऐसे हो जाएगा। आप देखते रहना कितने फिल्म इंडस्ट्री में कितने लाखों करोड़ों अरबों रुपया है, लेकिन एक लीवर को चेंज नहीं कर पा रहे हैं। उस पैसे से लेके क्या करना है, है ना? किडनी फेलियर है, किडनी मिलेगा क्या? नहीं मिल पाएगा, है ना? पैसे से कुछ नहीं बनता है, परमेश्वर से बनता है। इसलिए संसार के मतवालेपन में मत रहना। और चौथी चीज, पाप का जीवन में ना रहना। एली ने पाप करते हुए आखिर में उसका जीवन क्या हो गया? नाश। केवल 2 साल में देखिए, केवल 2 साल में एली के जीवन में 4 कैरेक्टर हमारा जीवन में मिलता है। प्रभु इस वचन के द्वारा आपको आशीष करें।